नमस्कार, आप देख रहे हैं Good Morning TV और मैं हूं आपके साथ हर्षिता मिश्रा।
प्रशासन के द्वारा लंबे समय से की जा रही सख्तियों के बाद आखिरकार अब Rewa में कोरोना का असर कम होता दिख रहा है। लगभग एक महीने बाद Rewa जिले के नए संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 100 से नीचे पहुंच चुका है। जिला स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए डेली मेडिकल बुलेटिन के अनुसार आज Rewa जिले में कुल 1526 जांचों में से केवल संतानवे कोरोना संक्रमित मरीज मिले। कोरोना की दूसरी लहर के शुरू होने के बाद यह पहला मौका है जब Rewa में कोरोना का संक्रमण 100 से नीचे आया है। इस आंकड़े से न केवल जिला प्रशासन बल्कि आम लोगों ने भी राहत की सांस ली है। आज Rewa के शहरी क्षेत्र में केवल 26 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं, जबकि गोविंदगढ़ ब्लॉक में 6, नई गढ़ी में 5, गंगेव में 11, रायपुर करचुलियान से 10, मऊगंज से 3, हनुमना से 12, जवा से 7, त्योंथर से 9 और सिरमौर से 8 पॉजिटिव मिले हैं। ज्यादातर ब्लॉकों में कोरोना संक्रमण के नए आंकड़े इकाई अंकों में हैं। Rewa में संक्रमण दर अब तेजी से घट रहा है। वहीं ठीक होने वाले मरीजों का दर यानी रिकवरी रेट भी बढ़कर 90% के आसपास हो चुका है। लेकिन इन सब के बीच Rewa में चिंता की बात यह है कि यहां लगातार मौत का आंकड़ा बरकरार है। इसके साथ ही Rewa जिला मध्य प्रदेश के 5 सबसे ज्यादा संक्रमण दर वाले जिलों में शुमार है। संपूर्ण मध्य प्रदेश का संक्रमण दर 5% पहुंच चुका है। इस लिहाज से देखें तो Rewa जिले का संक्रमण दर अभी भी ज्यादा है, लेकिन आज नए आंकड़ों के बाद Rewa वासी जरूर सुकून की सांस ले सकेंगे। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज बड़ा बयान देते हुए कहा है कि मध्य प्रदेश में भले ही कोरोना की रफ्तार कम हो रही है, लेकिन 31 मई तक किसी तरह की कोई ढिलाई नहीं दी जाएगी। इससे पहले ही अनुमान लगाया जा रहा था कि लगातार घटते कोरोना संक्रमण के मद्देनजर मध्य प्रदेश में अब कोरोना कर्फ्यू में ढील मिल सकती है। दरअसल सरकार की चिंता यह है कि लगातार घटते मरीजों के बावजूद अगर कर्फ्यू में ढील दी गई तो लोग एकदम से घरों से निकल जाएंगे, जिससे स्थिति बिगड़ सकती है। और यही कारण है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यह बड़ी घोषणा की है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में पोस्ट कोविड समस्याएं भी बढ़ रही हैं। मध्य प्रदेश के 5 मेडिकल कॉलेज, जिसमें भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर और Rewa शामिल हैं, ब्लैक फंगस के लिए विशेष बोर्ड बनाए गए हैं। Rewa में भी लगातार ब्लैक फंगस के मरीज सामने आ रहे हैं। वहीं जबलपुर में आज एक व्हाइट फंगस के मरीज आने की पुष्टि हुई है, जिससे प्रदेश सरकार अब पोस्ट कोविड समस्याओं के लिए भी रणनीति तय कर रही है।
और इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे के अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Good Morning TV के साथ। यूट्यूब में Good Morning TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं। नमस्कार।